हेलो, नमस्कार सभी साथियों, कक्षा आठवीं विषय विज्ञान, इसमें है जो वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 प्रोजेक्ट कार्य, इसको हम हल करेंगे। कक्षा आठवीं पूर्णांक है जो 40 अंक का कुल है। और यहाँ हम सबसे पहले देखेंगे अंकों में रोल नंबर अनुक्रमांक भर देंगे, फिर उसके नीचे शब्दों में भर देंगे, शाला का नाम, विद्यालय का नाम डाल देंगे। यहाँ पर डाइस कोड है, यह हमें विद्यालय से प्राप्त हो जाएगा। अब देखते हैं सबसे पहले प्रश्न है। सबसे पहले यहाँ लिखा हुआ है निर्देश, प्रश्न को पढ़कर निर्देशानुसार उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है वन उन्मूलन। वन उन्मूलन है जो वनों की कमी के कारण है, जो इससे होने वाले परिणाम, वन्य प्राणियों के जीवन पर इसका प्रभाव एवं वन उन्मूलन स्थायी हल सूचना, इन बिंदुओं पर अध्ययन कर जानकारी एकत्रित कर लिखना है हमें। अब देखिए फर्स्ट यहाँ पर वन उन्मूलन के कारण, कारणों को प्राकृतिक एवं मानव निर्मित में वर्गीकृत करके उसमें हमें लिखना है सारणी में। अब देखिए चार अंक का प्रश्न है, कितने का है? चार अंक का। सबसे पहले प्राकृतिक कारण में क्या लिखेंगे? बाढ़, भूकंप, ज्वालामुखी, सुनामी और चक्रवात, इनके कारण है जो वन उन्मूलन हो रहा है। अब जो मानव निर्मित कारण है, जैसे रेलगाड़ी के कारण भी वनों को नष्ट किया जा रहा है, सड़क निर्माण, भवन निर्माण, इमारती व जलाऊ लकड़ी के कारण भी कम हो रहे हैं। और देखते हैं हम यहाँ देखिए तूफान, तूफानों के कारण भी नष्ट हो रहे हैं। दावानल मतलब जंगल में लगने वाली आग को दावानल कहा जाता है। कृषि हेतु जंगलों को कटाई करना, कृषि हेतु जंगल की कटाई। औद्योगिक इकाई निर्माण, औद्योगिक जो फैक्ट्री है उनके निर्माण में भी जंगलों को नष्ट किया जा रहा है, काटा जा रहा है। अब देखिए वन उन्मूलन से होने वाले चार दुष्प्रभावों की जो दुष्परिणाम है उनकी सूची बनाइए। सबसे पहले देखिए दुष्परिणाम क्या क्या है। पृथ्वी पर तापमान के स्तर में वृद्धि हो रही है, पृथ्वी पर वर्षा की कमी हो रही है, तापमान में वृद्धि का होना, ये तापमान में वृद्धि का होना भी परिणाम दुष्परिणाम है। वन्य जीवों की संख्या में कमी आना, वनस्पति वनस्पतियों की भी कमी आना, जब धीरे धीरे वन है जो नष्ट हो रहे हैं तो वनस्पतियों में भी कमी आएगी। अगला देखते हैं यहाँ पर वन उन्मूलन से वन्य जीवों पर क्या प्रभाव पड़ता है, अपने शब्दों में लिखना है और वन्य प्राणियों के चित्र यहाँ पर चिपकाना है। देखिए तो सबसे पहले वन उन्मूलन के कारण वन्य जीवों की संख्या में कमी हो रही है तथा उनकी आवास समाप्त होने के कारण वन्य जीव अन्य क्षेत्रों में पलायन कर रहे हैं। इस प्रकार से हमने यहाँ पर इनके चित्र बना दिए वन्य जीवों की कौन कौन सी हैं, आप अपने अनुसार भी यहाँ चिपका सकती हैं।
राष्ट्रीय उद्यान किसे कहते हैं? जो मध्य प्रदेश में किन्हीं दो राष्ट्रीय उद्यानों के यहाँ नाम लिखना है। राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान जो ऐसा उद्यान होता है जिसे किसी राष्ट्र की प्रशासनिक प्रणाली द्वारा औपचारिक रूप से संरक्षित करा गया हो। प्रशासनिक रूप से औपचारिक प्रशासन प्रणाली द्वारा औपचारिक रूप से संरक्षित करा गया हो। अब जो दो राष्ट्रीय उद्यान उनके नाम देखिए, जैसे बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। इस प्रकार से हम यहाँ पर लिख देंगे। अगला देखते हैं वन और वर्षा में क्या संबंध है। वन और वर्षा में यहाँ संबंध बताना है। वनों से नमी रख, वनों से नमी रहने के कारण है जो तापमान कम हो जाता है तथा जलवायु परिवर्तन होने से क्या होती है, वर्षा होती है। वर्षा के जल का बहाव वनों के कारण कम होता है, जिससे भूस्खलन, भू अपरदन नहीं होती है तथा इससे भूमिगत जल स्तर में भी क्या होती है, वृद्धि होती है। वनों के कारण है जो जल है, जल का बहाव कैसा हो जाता है, कम हो जाता है, जिसके कारण है जो भूस्खलन मतलब भूमि का खिसकना, भू अपरदन है जो नहीं होती तथा भूमिगत जल जल में क्या होती है, वृद्धि होती है। इस प्रकार वन और वर्षा में हम संबंध लिखते हैं। हमें कागज़ की बचत क्यों करनी चाहिए? उन कार्यों की सूची बनाइए जिनकी आप कागज़ की बचत कर सकती हैं। कागज़ की बचत क्यों करनी चाहिए वो हमें यहाँ पर लिखना है। सबसे पहले देखिए, कागज़ का निर्माण बांस व अन्य पौधों के द्वारा किया जाता है, जिसके कारण वनस्पति अर्थात ऐसी पादप जिनसे कागज़ बनता है, प्रतिवर्ष उनकी भारी मात्रा में कटाई होती है। अब कागज़ के स्थान पर कपड़े की थैली का उपयोग करना, रद्दी कागज़ से गत्ते व अन्य उपयोगी सामग्री बनाना, कागज़ का पुनः चक्रण पुनः चक्रण व पुनः उपयोग करना, ये हम कर सकती हैं। अब अगला प्रश्न है, विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों का अध्ययन कर उनसे संबंधित जानकारी एकत्रित करना। सबसे पहले देखिए यहाँ पर सूक्ष्म जीव क्या हैं। सूक्ष्म जीव क्या है ये हमें बताना है। ऐसे जीव जो अत्यंत छोटे होते हैं जिन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख सकते, इन्हें देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी का उपयोग करना पड़ता है। इन जीवों को हम क्या कहते हैं, सूक्ष्म जीव कहते हैं। इस प्रकार हम इसे सूक्ष्म जीव क्या है लिखते हैं। सूक्ष्म जीवों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है ये बताना है। सूक्ष्म जीवों को चार भागों में वर्गीकृत किया गया है, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ और शैवाल। इस प्रकार है जो हमने विज्ञान विषय विज्ञान की जो प्रोजेक्ट है उसको हमने पूरा कर लिया है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर भी करें।